Hello students, students, today we will start a new chapter of history that is the making of global world. यहाँ पे global world क्या बताना चाह रहे हैं इस चैप्टर में? आज जो वर्ल्ड है, जो दुनिया है, ऐसा नहीं है कि इंडिया जो है, इंडिया सिर्फ आपस में ही रिस्ट्रिक्टेड है। लेकिन क्या आज से पहले ऐसा था? सारी चीजें ग्लोबलाइज्ड थी? तो हम इस पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए कि हमारा वर्ल्ड क्या है, global world है, ग्लोबल विलेज बन चुका है, जहां पे सारी चीजें आपस में इंटरकनेक्टेड है, तो वो कैसे बना? आप अगर फिजिकल बैरियर्स देखो, आपको यहाँ से अगर मुंबई जाना हो या बाकी किसी स्टेट में जाना हो तो पता नहीं कितने दिन लग जाएंगे पैदल। लेकिन आज हमारे पास ऐसी सिचुएशन है कि आप कुछ घंटों में ही दूसरी स्टेट तक जा सकते हो। ये आज जो हम मॉडर्न वर्ल्ड देखते हैं, global world देखते हैं, ये कैसे बना है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। आज हम कहते हैं कि we are living in a modern world, तो क्या हम हमेशा से मॉडर्न वर्ल्ड में रह रहे हैं? और आज जैसी दुनिया है, जितनी डेवलप्ड है, क्या ये आज से पहले भी ऐसी ही थी? तो मॉडर्न वर्ल्ड क्या है, प्री मॉडर्न क्या है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। आज हम सबसे पहले बात करेंगे the pre modern world की। अब हम मॉडर्न वर्ल्ड से पहले के टाइम पीरियड की बात करेंगे। अगर मॉडर्न वर्ल्ड के टाइम पीरियड से पहले की बात कर रहे हैं तो वो क्या रहा होगा? क्या वो समय मॉडर्न नहीं था? जैसे हमारा चैप्टर जो है the making of global world, the making of global world अगर उसे बोल रहे हैं तो global world जो है हमारा, तो मॉडर्न वर्ल्ड से पहले global world था या नहीं था, ग्लोबलाइजेशन था या नहीं? अब ग्लोबलाइजेशन क्या है? इंटरकनेक्टेडनेस ऑफ वेरियस इकोनॉमीज या फिर वर्ल्ड। तो इकोनॉमीज अलग अलग हैं, वर्ल्ड है, वर्ल्ड में अलग अलग कंट्रीज हैं, वो जब आपस में कनेक्टेड होने लगती हैं वो ग्लोबलाइजेशन होता है। तो इस सेंस में अगर देखा जाए तो 1991 से पहले क्या हम कनेक्टेड नहीं थे वर्ल्ड के साथ में? कनेक्शन जो था हमारा वर्ल्ड के साथ में वो तब भी था, बस क्या हुआ उसके बाद में हमारी जो डिग्री है कनेक्शन की, जो कनेक्टिविटी की जो डिग्री थी, उससे और कई गुना ज्यादा बढ़ गई है। ग्लोबलाइजेशन जो हुआ है उस, उसी के as a long drawn drawn out history, मतलब एक लंबा प्रोसेस चलता आया है।
कैसे चलता आया है? ट्रेड के थ्रू। ट्रेड के थ्रू कैसे ग्लोबलाइजेशन हुआ? तो आज से एक हज़ार साल पहले भी ट्रेड होता था। लोग बैलगाड़ी पे, ऊंटों पे सामान जो है वो लेके जाते थे, तो ट्रेड तो होता था। अब जो ट्रेड होता था आज जिस लेवल पे हो रहा है, जिस इंटेंसिटी पे हो रहा है, उतना नहीं होता था। मान लो साल भर में मुश्किल से दो ट्रेडर्स इधर से उधर जा पाते थे, लेकिन ट्रेड तो हो रहा था। तो ट्रेड के थ्रू ग्लोबलाइजेशन हो रहा था। माइग्रेशन जो है, माइग्रेशन होता था। माइग्रेशन क्यों होता था? कभी कभी किसी क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से, कभी कभी माइग्रेशन कंपल्शन होता है और कभी कभी चॉइस से होता था। लोग सोचते थे कि नहीं, कहीं पे कुछ और अच्छा हमें मिलेगा, तो उस कारण से माइग्रेट जो है वो हो जाते थे। अब जब माइग्रेशन करेंगे, कोई इंडिया में रह रहा था तो वो माइग्रेट करके कहाँ चले गया? मिडल ईस्ट चला गया। तो ये भी तो एक तरह से ग्लोबलाइजेशन ही है कि लोगों का मूवमेंट हो रहा है, मतलब एक कनेक्शन इस्टेब्लिश हो रहा है। तो globalisation is not a new phenomena, पुराने समय से ये चला आ रहा है और इस तरह से चलता रहेगा। तो उसकी लॉन्ग हिस्ट्री अगर देखा जाए, ट्रेड के थ्रू, माइग्रेशन के through, movement in search of work, लोग जॉब की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह मूव होते थे। अब जब एक जगह से दूसरी जगह वो जॉब के पर्पज से जाते थे तो वो ग्लोबलाइजेशन का फैक्टर है। मूवमेंट ऑफ कैपिटल, अब पहले क्या होता था, हुंडी लिख के देते थे। जो बिजनेसमैन होते थे, जो पैसे वाले लोग होते थे, वो मतलब बिना पैसों के भी ट्रेड कर सकते थे। एक रिटर्न नोट के थ्रू, एक प्रॉमिसिंग नोट होता था, तो इस तरह से ट्रेड होता था। तो कैपिटल का इस तरह से कैपिटल की जो मूवमेंट है वो होती थी, जो कनेक्ट करके रखता था। जैसे कोई ईरान का बिजनेसमैन है तो वो इंडिया में लोगों को ट्रेड करवा रहा है बिना पैसे के। क्यों? क्योंकि उसके यहाँ पे कनेक्शंस हैं। तो इस तरह से कैपिटल, पैसा जो है, पैसा भी इकोनॉमीज को कनेक्ट करता था। तो हिस्टोरिकली अगर देखा जाए, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आज के समय में ही जब शिप्स डेवलप हुई हैं, मॉडर्न ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है, सिर्फ तभी ग्लोबलाइजेशन पॉसिबल नहीं हुआ है। ग्लोबलाइजेशन उससे पहले भी था, बस फर्क क्या है, जितनी डिग्री पे था वो डिग्री बहुत कम थी। आज ग्लोबलाइजेशन की डिग्री बहुत ज्यादा है, जो कि विजिबल भी है। एंशियंट टाइम में ट्रैवलर्स, ट्रेडर्स, प्रीस्ट जो थे, पिलग्रिम्स, ये ट्रैवल करते थे। ट्रैवलर्स जो है वो उनका काम ही ट्रैवल करना होता है। तो ये लोग क्या करते थे, ये लोग ट्रैवल करते थे तो वो कनेक्शन डेवलप करते थे। माइग्रेशन हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है, तो उसकी वजह से कनेक्शन डेवलप होता था। ट्रेडर्स जाते थे, ट्रेडर्स क्यों जाते थे? ट्रेडर्स अपना सामान बेचना है, तो कोई मिडल ईस्ट से इंडिया आएगा, कोई इंडिया से साउथ एशिया के दूसरे कंट्रीज में जाएगा, कोई चाइना जा रहा है, कोई जापान जा रहा है, तो इस तरह से ट्रेडर्स मूव करते थे। फिर प्रीस्ट मूव करते थे। पहले लोग धर्म का प्रचार करने के लिए जाते थे, तो ट्रैवलर्स, ट्रेडर्स, प्रीस्ट ये सब मूव करते थे। पिलग्रिम्स भी मूव करते थे तीर्थ के लिए। अब मान लीजिए जैसे बुद्धिज्म इंडिया को क्या कंसीडर किया जाता था, लैंड ऑफ बुद्धिज्म। तो बुद्धिज्म के फॉलोअर्स चाइना में भी हैं, जापान में भी हैं, तो वो लोग यहाँ से तीर्थ के लिए आते थे, तीर्थ के लिए इंडिया आते थे। मान लो कोई इस्लाम का फॉलोअर है, उन्हें तीर्थ के लिए जाना है, तो वो कहाँ जाएंगे, मक्का मदीना जाएंगे। पिलग्रिम्स के पर्पस से भी लोग ट्रैवल करते थे। अब जब ये ट्रैवल कर रहे थे तो कनेक्टिविटी स्टैब्लिश हो रही थी, तो वो जो ट्रैवल कर रहे थे वो अपने साथ में नॉलेज लेके जा रहे थे, अपॉर्चुनिटी लेके जा रहे थे एंड स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट लेके जा रहे थे और टू एस्केप परसिक्शन, मतलब जब वो ट्रैवल करेंगे तो वो नॉलेज को भी ट्रांसफर करेंगे एक जगह से दूसरी जगह, अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करेंगे, उन्हें कुछ आता है तो दूसरी जगह पे जाके वो कुछ कर सकते हैं। तो स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के पर्पस से भी वो जाते थे, लोग ट्रैवल करते थे। जैसे अब ये पिलग्रिम्स जो रहेंगे, इंडिया से इस्लाम का फॉलोअर मक्का मदीना जा रहा है, तो वहां पे अपने स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए गए हैं ना, तो वो वहां पे जाके क्या करेंगे, अपने आप को स्पिरिचुअली फुलफिल कर पाएंगे। और टू एस्केप परसिक्शंस, परसिक्शंस क्या होता है, मान लीजिए किसी को सजा सुना दी है यहाँ पे राजा ने, वो भाग के कहीं दूसरे देश चले गया, तो उसको जो पनिशमेंट मिली थी उससे बचने के लिए, के लिए वो ये जगह छोड़ के कहीं और चला गया, तो उसका भी कुछ ना कुछ इम्पैक्ट क्रिएट करेगा। और जब travellers, traders, priest, pilgrims travel करके जाते थे तो वो नॉलेज अपॉर्चुनिटीज लेकर तो जाते थे, साथ में वो गुड्स लेकर जाते थे, मनी लेके जाते थे, अपनी वैल्यूज, हर जगह से अलग-अलग वैल्यूज होते हैं, हर जगह के अलग-अलग मॉरल्स होते हैं, तो उन चीजों को भी वो कैरी करते थे, स्किल्स को लेके जाते थे। जैसे लकड़ी के घर कैस, जो है वो कैसे बनाने हैं, साउथ ईस्ट एशिया के लोग वो बेहतर जानते हैं, तो वो अपने साथ वो स्किल्स लेकर आएंगे, आइडियाज, इन्वेंशंस। तो ये सारी चीजें आप कैरी कर रहे हो। तो जब आप ट्रैवल कर रहे जा रहे हो कहीं पे, आप सिर्फ अपनी बॉडी लेके नहीं जा रहे हो, आप अपने थॉट्स, स्किल्स ये सब लेके जा रहे हो। ऐसा नहीं है कि आप जाओगे तो अपने साथ सिर्फ अच्छी चीजें लेकर जाओगे, आप अपने साथ कुछ जर्म्स, डिजीजेस ये लेकर भी जाओगे, आप अपने साथ फूड भी लेकर जाओगे। तो ये आ, अब जब कोई इंसान किसी नई जगह पे जाएगा तो वो अपने विचारों को प्रस्तुत करेगा, वहां से कुछ सीखेगा। ये ट्रेंड है ग्लोबलाइजेशन का। तो मॉडर्न वर्ल्ड से पहले जो प्री मॉडर्न वर्ल्ड था वहां भी ग्लोबलाइजेशन हुआ था। इसके ट्रेसेस अगर देखें, इसके ट्रेसेस कहाँ देखने को मिले थे? जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वहां पर।